Rajesh law centre में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश में आई हुई न्यायिक सेवा के रिक्त पदों पर, जिसमें मैं थोड़ा सा आप लोगों को एक सेकंड इन्फॉर्मेशन दे दूं ये कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में पीसीएसजे की वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें रिक्त पदों की संख्या 303 है। पीसीएसजे के माध्यम से सिविल जज जूनियर डिवीजन के रूप में जो है भर्ती किया जाता है, जिसको व्यवहारिक भाषा में जज कहते हैं। तो उसी के संदर्भ में उम्र को लेकर के चर्चा करना है, जो एज सीमा है उसी पे चर्चा करेंगे और बहुत महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करने जा रहा हूं मैं। एक इन्फॉर्मेशन और छोटा सा ये है कि हमारे यहाँ P C S J A P O H J S की तैयारी भी कराई जाती है, साथ ही साथ किसी विधिक विषय पे भी परामर्श के लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। तो P C S J A P O H J S की तैयारी के लिए आप चाहे फुल कोर्स हो, क्रैश कोर्स हो, चाहे ऑनलाइन हो, ऑफलाइन हो, सभी प्रकार के जो है समय अनुसार जो है क्लास जो है शुरू किया जाता है। वर्तमान में 12 दिसंबर से UPPCS(J) का क्रैश कोर्स प्रारंभ हो रहा है, जिसका ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रकार की सुविधा उपलब्ध रहेगी। इसके बारे में मैं वीडियो पहले भी अपलोड कर चुका हूं, आप लोग देख चुके हैं, ठीक है। जिसको आवश्यकता है वो संपर्क भी कर रहा है। उम्र सीमा को लेकर के हम चर्चा करेंगे। ऐसे उन प्रतिभागी परीक्षार्थियों के लिए जिनका जीवन अंधकारमय हो चुका था इस कोरोना काल की वजह से, जो ये मान चुके थे कि अब हमारा जो सपना है पीसीएसजे के माध्यम से जज बनने का वो साकार नहीं हो पाएगा, तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने, ठीक है, उनके सपने को निराश नहीं किया है, उनके सपने को ढहाया नहीं है, उसको बर्बाद नहीं किया है, बल्कि एक उम्मीद की किरण जगाई है, ठीक है। ऐसी स्थिति में सरकार को भी जरूर धन्यवाद कहना चाहूँगा इस मुद्दे पे कि एक विषय पे सरकार ने ज़रूर गंभीरता से सोचा और ऐसे बच्चों के जिनके सपने चूर हो चुके थे, वो मान चुके थे कि अब हम योग्य नहीं रह गए हैं इस भर्ती में, क्योंकि हम ओवर एज हो चुके हैं, हमारी उम्र सीमा का जो प्रतिबंध है वो समाप्त हो चुका है, हम प्रतिबंधित हो चुके हैं, उनके लिए अवसर दिया है। हाँ, कुछ और ज़रूर शिकवा है गवर्नमेंट से, उस पर भी चर्चा करेंगे कि गवर्नमेंट को और क्या सुधार करना चाहिए था, लेकिन चलिए पूर्ण रूप से नहीं, अंशतः ही सही, कुछ बच्चों का तो ज़रूर ही भला होगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं एज लिमिट क्या है, कुछ बच्चों को नहीं जानकारी है। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो अपेयरिंग बच्चे हैं उनके लिए छूट नहीं दी गई है। एक बार नोटिफिकेशन को आप लोग भी देख लीजिएगा, मैं जहां तक देख पाया हूं सरसरी नज़र से इस विषय पे जो है अपेयरिंग के लिए, कि जिन बच्चों का एलएलबी कंप्लीट नहीं है, लास्ट सेमेस्टर है और जो है उनका एग्जाम होने वाला है, क्या वो फॉर्म भर सकते हैं? तो मैं जहाँ तक सरसरी नज़र से देखा हूँ कि शायद उनके लिए छूट नहीं, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि एलएलबी की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। लेकिन एक बार आप लोग चेक कर सकते हैं। लेकिन एज के विषय पे मैं श्योर हूँ, पूरी तरह से देखा हूँ, इस मुद्दे पे ही चर्चा करूँगा कि उम्र सीमा क्या रखी गई है। तो मिनिमम 22 साल रखा गया है और मैक्सिमम 35 साल। हताश मत हो, निराश मत हो ये अभी इस बात को सुन के क्या रे सर तो फिर हम तो बेकार है, हमारी तो अड़तीस चालीस हो गई। नहीं, अभी आपकी बात देखिए, अपवाद मैंने लिखा है, ठीक है, ऐसे लोगों के लिए भी छूट रखा हूँ। अभी जनरल नियम समझ लीजिए कि मिनिमम 22 साल होना चाहिए। किस डेट को 22 साल? 1 जुलाई 2023 की तारीख में आपकी उम्र 22 साल पूरी हो गई हो, 1 जुलाई 2023 की तारीख में। और 1 जुलाई 2023 की तारीख में आप 35 साल से ज़्यादा ना हो, यानी 35 साल कंप्लीट ना हो गया हो, यानी 35 इंटू अले ट्वेल्व, पैंतीस गुणे बारह महीना जितना भी होगा उससे एबव आप ना हुए हों तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अभी और लोगों के लिए भी छूट है, जो एबव हो चुके हैं उनके लिए भी छूट है, अभी उस पर चलेंगे क्योंकि मेन मुद्दा तो वही है। ये जनरल नियम है कि जो इस छूट में नहीं आएंगे उनके लिए यही नियम लागू होगा। दूसरा है, अब ये 22 और 35 काउंट को लिखा है 1 जुलाई 2023 को 22 वर्ष पूरा हो गया हो, 2 जुलाई 1988 के पूर्व का ना हो, यानी उसका जन्म तिथि 2 जुलाई 1988 के पूर्व का ना हो, यानी जो लोग 1 जुलाई 1988 का जिनका डेट ऑफ बर्थ है, 87 का डेट ऑफ बर्थ है, 86 का डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, वो लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे। क्यों नहीं भर पाएंगे? क्योंकि उनकी एज सीमा जो है उनको इजाज़त नहीं देती है। लेकिन कब कैसे कैसे भर सकेंगे अभी मैं उसके अपवाद पे भी चलूंगा, ध्यान रखिएगा। और 1 जुलाई 2001 के बाद का उनका जन्मतिथि नहीं होना चाहिए, क्योंकि 1 जुलाई 2001 के बाद का जन्मतिथि आपका है तो आप 22 साल कंप्लीट नहीं कर रहे होंगे 1 जुलाई 2023 तक। चलिए अब अपवाद देखिए कि जो 35 साल से इस समय ज़्यादा हो चुके हैं, जिनकी डेट ऑफ बर्थ दो उन्नीस, दो जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी के पहले का है, वो कैसे फॉर्म भर सकते हैं। तो सबसे पहले एक अपवाद तो यहाँ पे है जो गवर्नमेंट ने छूट दिया, अभी उस पर चर्चा नहीं कर रहा हूँ, अभी उस पर भी चर्चा करूँगा। पहला तो जो ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी का बच्चा है, यानी जो तैयारी करने वाला विद्यार्थी, चाहे लड़की हो या लड़का हो, अगर वो ओबीसी कैटेगरी का है या एससी कैटेगरी का है या एसटी कैटेगरी का है, तो उसको 5 वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी गई है। अगर यानी इसका मतलब है कि 2 जुलाई 1988 में 5 साल और आप पहले जोड़ दीजिए, इसका मतलब हो गया तिरासी, यानी 2 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी के बाद का जिसका जन्म जन्म तिथि है OBC S C S T, वो भी फॉर्म भर सकता है। दूसरी बात, अभी दो उन्नीस सौ तिरासी नहीं, अभी उन्नीस सौ इक्यासी वाला भी भर सकता है, अभी उसको भी बताएंगे कैसे। ये बात समझ में आ गया। अब इसी में जो सेना के मेंबर हैं, ठीक है, कोई अधिकारी है, कमीशन प्राप्त अधिकारी सेना में, उन लोगों को भी छूट मिला हुआ है। उन पे थोड़ा सा मैं डिस्कस बता दूं कि उनको जो भी उन्होंने नौकरी पीरियड का टाइम है, जितना साल उन्होंने नौकरी की है, दस साल पंद्रह साल, वो एज और उसमें तीन साल और जोड़ करके, ठीक है, उनकी टोटल उम्र में से घटा दिया जाएगा। और उसके बाद अगर वो पैंतीस साल के से ज़्यादा उम्र के नहीं है तो वो फॉर्म भर सकते हैं। विकलांगों को छूट दिया गया, अगर शरीर की विकलांगता के आधार पर पंद्रह साल तक का छूट उनको मिला हुआ है। इसके अलावा जो लोग OBC S C S T category में नहीं हैं या ओबीसी एस, क्योंकि OBC S C S T category में है तो ये दो जुलाई उन्नीस सौ अठासी डेट ऑफ बर्थ नहीं काउंट होगा, बल्कि दो जुलाई उन्नीस सौ तिरासी डेट ऑफ बर्थ काउंट होगा। जनरल वर्ग को यहाँ कोई छूट नहीं है इस तरह से, या जनरल वर्ग में भी जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आता है उसको भी कोई छूट एज की नहीं है। इसके अलावा अगर जनरल वर्ग का बच्चा है या ई डब्ल्यू एस कोटे से है तो उसकी भी एज दो जुलाई उन्नीस सौ अठासी से पूर्व का नहीं होना चाहिए। O B C S C S T category का बच्चा है तो दो जुलाई उन्नीस सौ तिरासी के पूर्व का नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ये ओ बी सी या एस सी एस टी हो या A B E W S या जनरल वर्ग का कोई बच्चा है तो वो उसका डेट ऑफ बर्थ, यानी अगर जनरल का है तो दो जुलाई उन्नीस सौ अठासी और O B C S C S T का है तो दो जुलाई उन्नीस सौ तिरासी का होने पर भी अगर वो 2019 में अगर कोई वैकेंसी आती, कब 2019 में अगर कोई वैकेंसी आती तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं। अगर भर सकते थे तो उन्हें भी छूट दिया गया है। 2019 में अगर भर सकते थे तो 20 में भर सकते थे तो उनको भी छूट है, 21 में जो भर सकते थे उनको भी छूट है। तीन साल की गवर्नमेंट ने छूट दिया है, ठीक है। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ कि वो जनरल वर्ग के बच्चे के लिए ये एज लिमिट चली जाएगी दो जुलाई उन्नीस सौ पचासी। ध्यान दीजिएगा, दो जुलाई उन्नीस सौ पचासी का डेट ऑफ बर्थ जिसका है, ठीक है, दो जुलाई उन्नीस सौ पचासी, दो जुलाई उन्नीस सौ पूर्व का अगर डेट ऑफ बर्थ किसी भी जनरल कैटेगरी के बच्चे का अगर नहीं है, उससे पूर्व का नहीं है, तो वो भी फॉर्म को भर सकता है।
कब का? 2 जुलाई 1985 से पहले का ना हो। और अगर ये O B C S C S T वर्ग का बच्चा है तो इसकी जगह 2 जुलाई 1980 हो जाएगी। 2 जुलाई 1980 से पूर्व का, उससे पहले का डेट ऑफ बर्थ ना हो, यानी 2 जुलाई 1980 के बाद या 2 जुलाई 1980 को ही जन्म लिया हो, तो वो बच्चा अगर O B C S C S T category का है तो पी सी एस जे का फॉर्म भर सकता है। इसके तो मेरे समझ से ये कन्फ्यूजन जो भी एक रहा होगा कि जो बच्चे ओवरेज हो गए उनको बहुत अच्छा छोड़ दिया गया। 2 जुलाई 1985 जनरल वर्ग का बच्चा है तो भी फॉर्म भर सकता है, अगर उससे पहले का ना हो डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद का हो या 2 जुलाई 1985 का हो। और O B C S C S T category का है तो 1980 का चला जाएगा, 85 की जगह 80 लागू हो जाएगा। खिलाड़ियों के लिए भी अलग से छूट दिया गया है, जो खिलाड़ी हैं, ठीक है, कुशल मेधावी हैं, उनके पास सर्टिफिकेट है खेल का अगर, तो उनको 5 साल का छूट मिला हुआ है एज का। तो इस तरह से उम्मीद है कि आप लोगों को जो मैंने यहाँ जानकारी दी है समझ में आ गया होगा। इसके बाद अगर किसी बच्चे को कोई समस्या कन्फ्यूजन रह गया तो यहाँ ऑलरेडी नंबर मैं दे रखा हूँ, आप इस नंबर पर संपर्क करके अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। साथ ही साथ क्रैश कोर्स 12 दिसंबर से प्रारंभ हो रहा है, ऑनलाइन ऑफलाइन, आप लोग बिल्कुल उसके लिए संपर्क करके, ठीक है, क्रैश कोर्स ज्वाइन करिए और पी सी एस जे के रूप में जो अपना सपना सजोए हैं उसको साकार करिए। मेरी तरफ से जितना भी संभव होगा मैं उतना मेहनत करूंगा आप लोगों के लिए, किसी भी तरह से कोई भी कमी जो है नहीं रहने दूंगा और उम्मीद करूंगा कि आपको आपके अंतिम मुकाम तक जरूर पहुंचाऊंगा। इसीलिए मैं जो है लॉ के साथ लॉ का पूरा सिलेबस मैं देखूंगा, जीएस का पूरा सिलेबस अतुल सर को मैंने रखा है जो काफ़ी ही टैलेंटेड हैं, ठीक है, बहुत ही मेधावी टीचर्स हैं। उनकी योग्यता आप उनके ज्ञान से ही लगाएंगे, जब उनको पढ़ेंगे जीएस के पेपर को आप देखेंगे जैसे वो पढ़ाएंगे तो आपको लगा लग, लग जाएगा कि क्या उनके अंदर हुनर है, क्या टैलेंट है, किस तरह से बच्चों को पढ़ाते हैं, क्योंकि उनके पास भी पढ़ाने का कम से कम 8 से 10 सालों का अनुभव है।